Hello sun moon and rising Virgos, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपकी न्यू मंथ की रीडिंग है FEBRUARY 2023 और ये जनरल रीडिंग होगी जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती। आप सिर्फ उन मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So let's start your reading. देखते हैं कि क्या मैसेजेस आते हैं आपके लिए और आप मुझे मेरे facebook page पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको लाइव सेशंस ज्वाइन करने हैं, मैं, मैं आजकल वहाँ पे लाइव सेशन करती हूँ, तो आप अगर मेरे लाइव सेशन ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरे facebook page को फॉलो करें। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। देखते हैं कि क्या आता है आपके लिए। एंड तक रहिएगा, कुछ ऑरेकल मैसेज लूँगी और सेल्टिक क्रॉस का ये स्प्रेड होगा। So what are the messages for Virgos? What are the messages for Virgos for the month of uh, February? Virgos के लिए FEBRUARY 2023 कैसा रहेगा? प्लीज़ universe हमें गाइड करें कि Virgos के लिए FEBRUARY मंथ 2023 कैसा होगा, कैसा रहेगा। ओके, सो अंडरनीथ आपके लिए क्या मैसेजेस हैं? Okay, five of cup, three of swords and ace of pentacles. आप बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हैं और लाइक यहाँ पे हार्ट ब्रोकन सिचुएशन है, डिसअपॉइंटमेंट है। सो यस, लेकिन आप एक न्यू स्टार्ट चाहते हैं। इस पेनफुल सिचुएशन के बाद एक नया स्टार्ट आपकी लाइफ में ज़रूर आ सकता है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा होपफुल हैं। सो, देखते हैं कि ये तो, या फिर एक ये अपॉर्चुनिटी हो सकती है आपके लिए, न्यू फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी, कोई नई जॉब, वर्क सिचुएशन में कुछ नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अदरवाइज आपकी love life में आपको कुछ डिसअपॉइंटमेंट हो सकती है। Eight of swords, six of wands, the moon, six of pentacles, five of swords, hermit, seven of cups. Okay, so February month, eight of wands, the positive card, and king of wands. So यहाँ पर um, आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में हैं। सेवन ऑफ कप और मून कार्ड दोनों ही ये बता रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में हैं। आपके पास अगर बहुत से ऑप्शंस हैं तो आप उन ऑप्शंस के हवाले से बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं, किसे चूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर सिचुएशंस बहुत सी हैं, आपको कोई रास्ता नहीं मिल रहा तो आप कोई रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बहुत कंफ्यूज्ड हैं कि कैसे करें। आपके इन्वायरमेंट में भी बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट सिचुएशन है, लाइक बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। अगर आप कोई न्यू अपॉर्चुनिटी हासिल करना चाहते हैं वर्क प्लेस पर, तो उसके लिए भी आपके अराउंड में बहुत से कॉम्पिटिटर्स हैं, या फिर ये आपकी love life की सिचुएशन हो सकती है कि आपकी अटेंशन हासिल करने वाले बहुत लोग हैं, या फिर इस रिलेशनशिप में इंटरफेयर करने वाले बहुत से लोग हैं, जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं, आप कोई क्लैरिटी तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, आपको कोई सच्चाई चाहिए, आप उसमें या तो आपको बहुत कंफ्यूज किया जा रहा है, आपके अराउंड के लोग आपको बहुत कंफ्यूज कर रहे हैं, आपको एक क्लैरिटी चाहिए जो कि मिल नहीं रही, कंफ्यूजन है, और कॉन्फ्लिक्चुअल एनर्जी कॉन्फ्लिक्चुअल एनर्जी होने के साथ साथ ये मैनिपुलेशन भी है। लाइक कोई आपको सच्ची बात ना बताए या मैनिपुलेट करे, आपके माइंड को डाइवर्ट करने की कोशिश करे। जैसे यहाँ पे एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, तो यहाँ पे स्टक फील करना, आ, किसी नेगेटिव थॉट के वजह से स्टक फील करने वाली एनर्जी है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा NEGATIVITY की वजह से स्टक फील करना कि आपको जो बातें नहीं हैं उनको कंसिडर करके, लाइक हकीकत जो नहीं है उसको कंसिडर करें कि वो रियल है, और उस वजह से अपने आप को रोक के रखना कि कि ये तो ऐसी बात है, मैं इसके इस बात की वजह से कैसे आगे बढ़ सकता हूँ या सकती हूँ। सो ये सिचुएशन हो सकती है। सक्सेस जो है आपकी इस NEGATIVITY की वजह से ही ब्लॉक है। लाइक like, अगर आप किसी मैटर में सक्सेस चाहते हैं तो इस NEGATIVITY की वजह से ही ब्लॉक हैं आप। आपको आप बैलेंस करना चाहते हैं, ठीक है, आप अपनी अपने माइंड में आपको आप चाहते हैं बैलेंस हो जाए रिलेशनशिप, लेकिन हकीकत में आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं। आपके अराउंड के कुछ लोग ऐसे हैं जो आपको कंफ्यूज करते हैं, या अराउंड की सिचुएशंस ऐसी हैं जो आपको कंफ्यूज करती हैं, स्टक करती हैं। मैनिपुलेशन मुझे बहुत नज़र आती है। तो यहाँ पर आपको universe ही गाइड कर रही है कि आपको एक कन्वर्सेशन करनी है। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्टक फील होता है, कन्फ्यूजन बहुत है, तो आप बात करें। बात करने से आपकी कन्फ्यूजन ख़त्म होगी, ठीक है। अगर आप बात करते हैं तो आपको एक क्लैरिटी मिलेगी, आपको अपने आप को आइसोलेट करना होगा, लाइक अपने दिमाग से सोचना होगा। ये जो लोग आपने अपने अराउंड में रखे हुए हैं ना, कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं, इनसे आपको अपने आप को अलहदा करना होगा, ख़ुद से अपने दिमाग की इंट्यूशन यूज़ करनी होगी। और मुझे लगता है एंड ऑफ द मंथ में आप ये कर रहे हैं और आपको एक जो भी डिसीजन लिया है आपने उस पर आप आप इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं, एक्शन भी ले रहे हैं। सो, यहाँ पे मुझे बोल्ड एक्शन की एनर्जी नज़र आ रही है in the end of the month में। डिसीजन मेकिंग, लाइक एक आइसोलेशन में जाके अपने दिमाग से सोच के कोई डिसीजन लेना और फिर उस पर एक्शन लेना, ये आपकी एनर्जी में मुझे नज़र आ रहा है। अदरवाइज़ पूरा मंथ आपको जो है ना मैनिपुलेट मैनिपुलेटिव एनर्जी में रहना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे कन्वर्सेशन इज़ अ की। अगर आप कन्वर्सेशन करते हैं अपने पार्टनर से या किसी से भी जिस, जिसके साथ आपको डिस्कस करने की ज़रूरत है, तो आपके माइंड में कुछ क्लैरिफिकेशंस आ सकती हैं। ओके, या अपने आप को स्टक फील कर रहे थे तो universe आपको ये गाइड करना चाहती है कि आप मूव फॉरवर्ड करें, आगे बढ़ें। ओके, अगर आप कोई स्टेप नहीं ले रहे हैं, फर्स्ट स्टेप लेना आपको ज़रूरी है तो वो स्टेप लें। देखते हैं कि रोमांस एंजल ऑरेकल से आपके लिए क्या मैसेजेस आते हैं। Okay, romance angel oracle message से विर्गोस के लिए क्या मैसेजेस हैं। Forgive and learn. As you release and heal the past, your experience more love in your present moment. Okay. So present moment में अगर आपको रोमांस चाहिए, लव चाहिए, तो आपको forgive and learn करना है, या यहाँ से आपको NEGATIVITY से निकलना है। Forgive and learn. ये कोई नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए नहीं है, जस्ट आपको अपने एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में अगर कोई NEGATIVITY है जिसमें आप स्टक फील करें तो उसमें आपको फॉरगिव एंड लर्न करना है, जो भी सिचुएशन है। Free yourself, it's time to take back control of your life. Like अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथ में लें। जैसे मैंने कहा कि फ्री करें अपने आप को इस इन इस एनर्जी से जो सराउंड में आपको जकड़ के रखा हुआ है, इस, ये जो भी एनर्जी है जो कि आपको अपनी मर्ज़ी से चलाने की कोशिश करें। कुछ लोग हैं जो कोई आपको अपनी मर्ज़ी से चलाने की कोशिश करें, तो उनसे आपको अपने आप को रिलीज़ करना है, फ्री करना है, अपने डिसीजंस लें खुद, ये आपको करना है। तो ये आपके लिए मैसेज है इन मंथ ऑफ FEBRUARY में। Okay, fairy climax approaches, like यहाँ पे एक क्लाइमेक्स वाली एनर्जी बन जाएगी अगर आप अपने अपने आप को आइसोलेट करते हैं, अपने दिमाग से सोच के काम करने के हवाले से सोचते हैं कि आप क्या चाहते हैं, एक्चुअल में आप क्या चाहते हैं, क्योंकि ये आपकी लाइफ है। लोग तो अपने मतलब के वजह से आपको इस्तेमाल करते हैं ना, कि आपकी लाइफ से अगर उनका कोई मतलब जुड़ा होगा तो वो आपको उसी तरीके से मैनिपुलेट करेंगे, ठीक है। तो वो अपने मतलब निकालने के लिए आपकी लाइफ को मैनिपुलेट नहीं कर सकते। आपकी लाइफ में आपके लिए क्या अहम है वो आप खुद सोच सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने दिमाग से सोचें और, और अपने दिमाग से सोचें और उसके लिए स्टेप्स लें। Win win outcome forecast, like यहाँ पे जो भी आप इस, अ, डिसीजन लेंगे और एक्शन लेंगे वो विन विन आउटकम होगा आपके लिए। तो यहाँ पे आप विन कर सकते हैं, लाइक, uh, किंग ऑफ वॉन्ड्स आप विन कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल आया तो इट्स मीन कि ये आपकी विक्ट्री है। विक्ट्री यहाँ पर आपके लिए, अम, एक चैलेंज बनी हुई थी सिक्स ऑफ, अ, वॉन्ड्स के साथ। विक्ट्री आपके लिए चैलेंज थी, क्योंकि आप स्टक फील कर रहे थे, आप NEGATIVITY में हैं। उस NEGATIVITY से निकले तो और अपने दिमाग से सोच के एक्शन लें और अपने दिमाग से सोच के फैसला करें और एक्शन लें, तो जाके आपकी लाइफ में विक्ट्री आएगी। तो यहाँ पे ये न्यू स्टार्ट, न्यू बिगिनिंग आपकी लाइफ में उसी वक्त होगा। So that was your reading, Virgos. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.